हेलो दोस्तों, स्वागत है एक बार पुनः आप सभी का हमारे अपने YouTube channel Shiv coaching classes पर। तो दोस्तों आज की इस वीडियो हम class-12 Biology NCERT में चैप्टर फाइव में देखेंगे दोस्तों आज सेंट्रोमियर की स्थिति के आधार पर गुणसूत्रों के प्रकार। देखिए दोस्तों, गुणसूत्रों की संरचना आपने देखी है, तो गुणसूत्रों की संरचना में दोस्तों सेंट्रोमियर जो होता है यानी जो धंसा हुआ भाग होता है वो क्या कहलाता है, सेंट्रोमियर। तो सेंट्रोमियर की स्थिति के आधार पर यानी पोजीशन ऑफ सेंट्रोमियर, तो उसकी स्थिति के आधार पर यहाँ पे हम गुणसूत्रों के प्रकार देखेंगे। तो देखिए दोस्तों, सेंट्रोमियर की स्थिति के आधार पर जो हमारा गुणसूत्र है वो कितने प्रकार का होता है, चार प्रकार का। पहला है दोस्तों टीलोसेंट्रिक या ठीक है दोस्तों, कौन सा पहला, टीलोसेंट्रिक। देखिए दोस्तों जो दूसरा है हमारा वो क्या है, एक्रोसेंट्रिक। वही तीसरा क्या है दोस्तों हमारा सब मेटासेंट्रिक, और चौथा जो हमारा प्रकार है दोस्तों वो है मेटासेंट्रिक। तो देखिए दोस्तों सबसे पहले यहाँ पे हम क्रमशः देखेंगे। सबसे पहले देखिए दोस्तों हम देखते हैं टीलोसेंट्रिक क्या होता है। तो टीलोसेंट्रिक गुणसूत्र क्या होता है दोस्तों, इसमें दोस्तों सेंट्रोमियर जो होता है वह गुणसूत्र के एक छोर पर यानी एक सिरे पर, अग्र सिरे पर पाया जाता है तथा ऊपर की ओर पाया जाता है। ठीक है दोस्तों, इसमें जो सेंट्रोमियर होता है तो गुणसूत्र के एक छोर के ऊपर की ओर पाया जाता है। ठीक है दोस्तों, तथा अग्र सिरे पर पाया जाता है तथा ये गुणसूत्र एनाफेज में छड़ के आकार के दिखाई देते हैं, यानी एनाफेज स्टेज जब आती है तो ये गुणसूत्र कैसे दिखाई देते हैं, एक छड़ के आकार के दिखाई देते हैं, लाइक छड़। ठीक है दोस्तों, तो देखिए दोस्तों टीलोसेंट्रिक में क्या होता है कि टीलोसेंट्रिक में गुणसूत्र में जो सेंट्रोमियर पाया जाता है वो सबसे ऊपरी भाग में पाया जाता है या ऊपरी सिरे में पाया जाता है। ठीक है दोस्तों, तो आइए हम टीलोसेंट्रिक को देखते हैं डायग्राम में। देखिए दोस्तों, हमने आपको क्या कहा कि इस प्रकार के क्रोमोसोम में जो सेंट्रोमियर होता है, देखिए दोस्तों ये क्या है हमारा क्रोमोसोम है या से, या गुणसूत्र है। ठीक है दोस्तों, ये क्या है हमारा क्रोमोसोम है या गुणसूत्र है। अब इस क्रोमोसोम या गुणसूत्र में जो सेंट्रोमियर है दोस्तों वो कहाँ होता है, ये इसका एक सिरा है और सिरा अग्र सिरा है, तो इसके अग्र सिरे में ऊपर की ओर होता है। ठीक है दोस्तों, तो ये क्या है इसके ऊपर सेंट्रोमियर। तो गुणसूत्र में दोस्तों इस प्रकार के गुणसूत्र में क्या है दोस्तों, ये तो हमारा गुणसूत्र हो गया या क्रोमोसोम हो गया, और इसके ऊपर क्या है, ये हमारा ये क्या है दोस्तों सेंट्रोमियर। क्या है दोस्तों, इसको हम बोलते हैं सेंट्रोमियर। ठीक है दोस्तों, तो सेंट्रोमियर कहाँ होता है दोस्तों, सेंट्रोमियर कहाँ पे है, यहाँ पे सिरे पर है। ठीक है दोस्तों, और किस सिरे पर है तो अग्र सिरे पर। ठीक है दोस्तों, कहाँ है सेंट्रोमियर हमारा, अग्र सिरे पर है। और ये क्या हमारा गुणसूत्र, तो ये गुणसूत्र की ये भुजा कैसी है दोस्तों, लंबी भुजा है, तो इसको हम लिख सकते हैं लॉन्ग आर्म। आर्म मतलब होता है दोस्तों भुजा। ठीक है दोस्तों, तो ये कैसी है, लंबी भुजा। तो दोस्तों टीलोसेंट्रिक प्रकार का गुणसूत्र आपको समझ में आ गया होगा कि इसमें क्या होता है, जो क्रोमोसोम होता है तो क्रोमोसोम में जो सेंट्रोमियर होता है वो क्रोमोसोम के सिरे पर या अग्र सिरे पर ऊपर की ओर होता है। तो इस प्रकार का क्रोमोसोम क्या कहलाता है दोस्तों, टीलोसेंट्रिक। क्या कहा दोस्तों हमने इसको, टीलोसेंट्रिक।
ठीक है दोस्तों, तो टीलोसेंट्रिक क्रोमोसोम आपको समझ में आ गया होगा। अब चलिए दोस्तों, हमारा दूसरा प्रकार है। देखिए दोस्तों, जो दूसरा दूसरा हमारा प्रकार है वो क्या है, एक्रोसेंट्रिक। यानी सेंट्रोमियर की स्थिति के आधार पर हमने पहला क्या पढ़ चुका दोस्तों यहाँ पे, टीलोसेंट्रिक। अब देखिए दोस्तों, जो हमारा दूसरा प्रकार है वो क्या है दोस्तों, एक्रोसेंट्रिक। तो देखिए दोस्तों, एक्रोसेंट्रिक में क्या होता है कि इस प्रकार के गुणसूत्र में जो सेंट्रोमियर है दोस्तों वो क्या होता है, गुणसूत्र के एक सिरे से थोड़ा नीचे, क्या कहा दोस्तों हमने कि सिरे से थोड़ा नीचे पाया जाता है। ठीक है दोस्तों, जो हमारा सेंट्रोमियर है तो गुणसूत्र में इसके दोस्तों एक सिरे से थोड़ा नीचे, यानी सिरे के जस्ट थोड़ा नीचे पाया जाता है, जिससे गुणसूत्र की एक भुजा अत्यंत छोटी एवं दूसरी भुजा काफी बड़ी होती है। ये गुणसूत्र भी एनाफेज में छड़ के आकार के दिखाई देते हैं। अब देखिए दोस्तों, यहाँ पे क्या है कि सिरे के थोड़ा सा नीचे पाया जाता है, तो क्या होगा दोस्तों कि जाहिर सी बात है कि एक जो भुजा होगी दो भुजा बन जाएगी, तो जो पहली भुजा होगी वो बहुत छोटी भुजा होगी क्योंकि सिरे से थोड़ा ही नीचे गुणसूत्र है और बाकी पूरा गुणसूत्र जो है गुणसूत्र का भाग उसके नीचे है सेंट्रोमियर के। तो इस प्रकार के गुणसूत्र में दोस्तों क्या होता है कि जो सेंट्रोमियर होता है वो सिरे से थोड़ा नीचे पाया जाता है। ठीक है दोस्तों, तो चलिए हम देखते हैं एक्रोसेंट्रिक का। दोस्तों यहाँ पे हम एक्रोसेंट्रिक को डायग्राम के माध्यम से देखते हैं। तो देखिए दोस्तों, अब जो हमारा दूसरा प्रकार है क्रोमोसोम का वो क्या है, एक्रोसेंट्रिक। क्या है दोस्तों, एक्रोसेंट्रिक। क्या कहा दोस्तों हमने, एक्रोसेंट्रिक। अब देखिए दोस्तों, एक्रोसेंट्रिक में क्या होता है कि हमने क्या कहा कि जो हमारा गुणसूत्र है, ठीक है दोस्तों, ये क्या है हमारा पूरा गुणसूत्र। तो गुणसूत्र में दोस्तों गुणसूत्र के सिरे से, ये गुणसूत्र का सिरा है, तो गुणसूत्र के सिरे से थोड़ा नीचे, तो ये गुणसूत्र का सिरा हो गया, ठीक है दोस्तों, यानी सिर हो गया, इससे थोड़ा नीचे यहाँ पे क्या होता है दोस्तों, सेंट्रोमियर क्या होता है, प्रेजेंट होता है। ठीक है दोस्तों, और जो गुणसूत्र का बाकी का भाग होता है दोस्तों वो फिर पीछे होता है, वो लंबी भुजा होती है। ठीक है दोस्तों, ये भुजा कैसी हो गई, लंबी भुजा हो गई। ठीक है दोस्तों, तो ये क्या है हमारा दोस्तों, ये तो हमारा हो गया क्या, सेंट्रोमियर। ये दोस्तों हमारा हो गया सेंट्रोमियर। अब देखिए दोस्तों, ये तो हमारा सेंट्रोमियर हो गया, और सेंट्रोमियर कहाँ पे है दोस्तों, तो यह गुणसूत्र के थोड़ा नीचे, ठीक है दोस्तों, उपस्थित है। ठीक है दोस्तों, ये क्या है, सेंट्रोमियर। और ये भुजा, अब देखिए दोस्तों यहाँ पे दो भुजा बन गई, चूंकि एक भुजा ये और एक भुजा ये, तो ये क्या है, शार्ट, शार्ट आर्म है, यानी छोटी भुजा है। ये क्या है दोस्तों, शार्ट आर्म है या छोटी भुजा है। और ये जो दोस्तों हमारे पास है ये क्या है, लॉन्ग आर्म या बड़ी भुजा है। ठीक है दोस्तों, लॉन्ग आर्म। अब देखिए दोस्तों, यह एनाफेज अवस्था में कैसे दिखती है, एक छड़ के स्ट्रक्चर की आपको दिखाई दे रही है। ठीक है दोस्तों, तो ये कैसी दिखती है एनाफेज अवस्था में, एक छड़ के आकार की आकृति आपको दिखाई देती है। तो इस प्रकार के क्रोमोसोम को दोस्तों हम क्या कहते हैं, एक्रोसेंट्रिक क्रोमोसोम, जिसमें दोस्तों हमारा जो सेंट्रोमियर है वो गुणसूत्र में क्या होता है, गुणसूत्र में सिरे से थोड़ा नीचे उपस्थित होता है। ठीक है दोस्तों, तो टीलोसेंट्रिक और एक्रोसेंट्रिक प्रकार का गुणसूत्र आपको समझ में आ गया होगा। अब हमारा तीसरा प्रकार है दोस्तों।
अब चलिए दोस्तों यहाँ पे जो हमारा तीसरा प्रकार है वो क्या है दोस्तों, सब मेटासेंट्रिक। क्या कहा दोस्तों हमने, सब मेटासेंट्रिक। देखिए दोस्तों सब मेटासेंट्रिक में क्या होता है कि जो हमारा सेंट्रोमियर है, ठीक है दोस्तों, वो मध्य से थोड़ा हटकर, यानी एकदम मध्य भाग में स्थित नहीं होता, मध्य भाग से थोड़ा सा हटकर, ठीक है दोस्तों, स्थित होता है, जिससे गुणसूत्र की एक भुजा क्या हो जाती है दोस्तों, छोटी, तथा एक भुजा क्या हो जाती है, बड़ी हो जाती है। तथा ये एनाफेज अवस्था में कैसे दिखाई देते हैं दोस्तों, यल आकृति के या जे के आकार के दिखाई देते हैं। कैसे दिखाई देते हैं दोस्तों, यल या जे के आकार के दिखाई देते हैं। इंग्लिश वर्णमाला का जो एल होता है दोस्तों और जो जे होता है उसके आकार के ये दिखाई देते हैं। तो चलिए दोस्तों हम देखते हैं सब मेटासेंट्रिक। तो चलिए दोस्तों यहाँ पे हम देखते हैं सब मेटासेंट्रिक। क्या दोस्तों, जो हमारा तीसरा प्रकार है वो क्या दोस्तों, सब मेटासेंट्रिक। क्या कहा दोस्तों हमने, सब मेटासेंट्रिक। तो सब मेटासेंट्रिक में दोस्तों हम देखेंगे, देखिए दोस्तों क्या होता है, हमने क्या कहा कि जो हमारा सेंट्रोमियर है, ये है हमारा क्या, सेंट्रोमियर। तो हमने क्या कहा कि गुणसूत्र में क्या होता है, एक भुजा से थोड़ा हटकर, ठीक है दोस्तों, यानी मध्य भाग से थोड़ा हटकर। यहाँ पे दोस्तों ये मान लीजिए एक साइड की भुजा क्या है इसकी, बड़ी भुजा है, ठीक है दोस्तों, कैसी भुजा है, एक साइड की भुजा थोड़ा बड़ी भुजा है, और एक साइड की इसकी जो भुजा है दोस्तों वो कैसी है, वो छोटी है, वो कैसी है, छोटी है। तो यानी दोनों भुजा जो है दोस्तों बराबर एकदम से नहीं है, यानी एक भुजा इसमें क्या है, बड़ी है, और एक भुजा दोस्तों कैसी है, छोटी है। तो देखिए दोस्तों ये कैसा दिख रहा है हमको, यदि हम इसको इसको क्या, क्या कर दें दोस्तों, इसको हम ऐसा तिरछा कर दें तो ये कैसा दिखेगा दोस्तों, ये यल के आकृति की दिखेगा, ठीक है दोस्तों। और यदि हम इसको ऐसे देखें तो ये कैसे दिखेगा दोस्तों, ये जे आकृति की दिखेगा। तो इस प्रकार से दोस्तों ये क्या है हमारा, यहाँ पे तो है हमारा क्या दोस्तों, सेंट्रोमियर। क्या है दोस्तों ये, ये तो है हमारा सेंट्रोमियर। अब देखिए दोस्तों एक भुजा कैसी है, लांग भुजा है, ये क्या कैसी भुजा है, लंबी भुजा है, तो ये लांग आर्म हो गई इसकी। और ये क्या हो गई दोस्तों, शार्ट आर्म या छोटी भुजा, ठीक है दोस्तों, शार्ट आर्म या छोटी भुजा। तो इस प्रकार से दोस्तों ये जो है तो तीसरा प्रकार है किसका दोस्तों, ये सब मेटासेंट्रिक है। सेंट्रोमियर की स्थिति के आधार पर तीसरा जो हमारा प्रकार है दोस्तों गुणसूत्र का, वो क्या है, सब मेटासेंट्रिक। और सब मेटासेंट्रिक में जो हमारा सेंट्रोमियर है तो ये हमारा क्रोमोजोम है, ये भी और ये भी, तो ये इन दोनों के मध्य भाग से, यानी मध्य भाग यहाँ पे लगभग होता, तो ये मध्य भाग से थोड़ा नीचे की ओर, मध्य भाग से थोड़ा हट के उपस्थित होता है। कौन दोस्तों, सेंट्रोमियर। तो इस प्रकार के क्रोमोसोम को हम क्या कहते हैं, सब मेटासेंट्रिक कहते हैं। अब चलिए दोस्तों हमारा लास्ट और आखिरी जो प्रकार का क्रोमोसोम है, अब देखिए दोस्तों यहाँ पे हमारा चौथा जो प्रकार है वो क्या है, मेटासेंट्रिक। देखिए दोस्तों मेटासेंट्रिक क्या होता है, इसमें जो गुणसूत्र में दोस्तों इस प्रकार के गुणसूत्र में क्या होता है, जो हमारा सेंट्रोमियर होता है वो लगभग मध्य भाग में पाया जाता है, यानी एकदम से मध्य भाग में उपस्थित होता है सेंट्रोमियर जो हमारा है। किसके मध्य भाग में, तो गुणसूत्र के एकदम मध्य भाग में उपस्थित होता है, ठीक है दोस्तों।
अतः इसकी दोनों भुजाएं जो होती है दोस्तों, अब चूंकि मध्य में उपस्थित है तो इसकी दोनों भुजाएं कैसी होती है, बराबर होती है। ठीक है दोस्तों, तथा यह कैसा दिखाई देता है हमको, भी के आकार का दिखाई देता है, यानी जो हमारा अंग्रेजी वर्णमाला का कैपिटल भी होता है उसके समान ये क्या होता है हमको दिखाई देता है। तो चलिए दोस्तों हम आपको दिखाते हैं मेटासेंट्रिक की संरचना कैसी होती है। तो देखिए दोस्तों यहाँ पे क्या है, हमारा जो चौथा प्रकार का गुणसूत्र का प्रकार है वो क्या है दोस्तों, मेटासेंट्रिक। क्या है दोस्तों, मेटासेंट्रिक। तो मेटासेंट्रिक गुणसूत्र में क्या होता है दोस्तों, जो हमारा सेंट्रोमियर है, क्या दोस्तों हमारा जो सेंट्रोमियर है, ये सेंट्रोमियर दोस्तों कहाँ स्थित होता है, क्रोमोसोम के एकदम से मध्य भाग में स्थित होता है। यानी दोस्तों ये हमारा क्या है, ये हमारा क्रोमोसोम है। ठीक है दोस्तों, और ये जो है तो क्रोमोसोम के एकदम से मध्य भाग में स्थित होता है। ठीक है दोस्तों, ये लगभग लगभग मध्य भाग में स्थित होता है। तो इस प्रकार से दोनों इस, इसकी जो दोनों भुजाएं होती है दोस्तों, ये भुजा एक भुजा ये हो गई, एक भुजा ये, तो ये दोनों भुजाएं क्या होती है दोस्तों, एकदम सेम दिख रही है आपको, यानी दोनों भुजाएं क्या होती है, लगभग लगभग बराबर होती है। तो क्या कहा दोस्तों हमने कि मेटासेंट्रिक प्रकार के गुणसूत्र में, मेटासेंट्रिक प्रकार के गुणसूत्र में क्या होता है दोस्तों, जो हमारा सेंट्रोमियर है, ठीक है दोस्तों, ये गुणसूत्र की, यानी ये दोस्तों ये क्या है, हमारा गुणसूत्र है, तो गुणसूत्र के बीच में स्थित होता है। ठीक है दोस्तों, तो इस प्रकार के गुणसूत्र को हम क्या कहते हैं, मेटासेंट्रिक गुणसूत्र। तो इस प्रकार से दोस्तों ये था हमारा मेटासेंट्रिक गुणसूत्र। फाइनली दोस्तों यहाँ पे आप चारों प्रकार के गुणसूत्र को देख सकते हैं। पहला हमने क्या बताया आपको, टीलोसेंट्रिक गुणसूत्र, जिसमें जो हमारा सेंट्रोमियर है दोस्तों वो कहाँ स्थित है, देखिए ये हमारा गुणसूत्र है, गुणसूत्र के ऊपर क्या है, सेंट्रोमियर स्थित है, जिस और इसके नीचे की भुजा कैसी है, लंबी है। अब देखिए दोस्तों चूंकि इसमें एक ही भुजा ये सिरे पर स्थित है। अब जो हमारा दूसरा प्रकार का गुणसूत्र है जो एक्रोसेंट्रिक कहलाता है, इसमें क्या है दोस्तों, जो हमारा सेंट्रोमियर है दोस्तों ये कैसा है कि क्रोमोसोम के थोड़ा नीचे, यानी गुणसूत्र के थोड़ा सिरे से थोड़ा नीचे स्थित है। तो देखिए ये गुणसूत्र का सिरा है यानी हेड है, तो इस सिरे के थोड़ा सा नीचे हमारा सेंट्रोमियर क्या है, प्रेजेंट है। अब देखिए जो हमारा तीसरा प्रकार का गुणसूत्र है वो क्या है, सब मेटासेंट्रिक। तो सब मेटासेंट्रिक में हमने आपको क्या बताया कि इसमें जो हमारा सेंट्रोमियर होता है वो मध्य भाग से थोड़ा हटकर, मध्य भाग से थोड़ा हटकर, देखिए यहाँ पे एकदम से मध्य भाग में स्थित नहीं है, मध्य भाग इसका यहाँ पे होता है, तो ये मध्य भाग से थोड़ा हटकर, ठीक है दोस्तों, यानी थोड़ा आगे की ओर स्थित होता है। अब इसमें दो भुजाएं बन गई, तो पहली भुजा एक भुजा क्या हो जाती है दोस्तों, शॉर्ट होती है, छोटी भुजा, और एक लंबी भुजा होती है जिसको हम लॉन्ग आर्म बोलते हैं। ठीक है दोस्तों, अब इसमें देखिए क्या है, ये कैसा दिखता है दोस्तों, अंग्रेजी वर्णमाला के जे अक्षर के जैसा दिख रहा है। यदि इसको हम थोड़ा ऐसे तिरछा कर देंगे तो ये अक्षर की जगह दिखेगा, और यदि इसको और तिरछा कर देंगे तो ये यल आकृति के दिखा, का दिखाई देगा हमको। ठीक है दोस्तों, अब देखिए हमारा चौथा प्रकार क्या था दोस्तों, मेटासेंट्रिक। मेटासेंट्रिक में क्या होता है कि जो सेंट्रोमियर होता है दोस्तों वो एकदम कहाँ होता है, मध्य भाग में स्थित होता है गुणसूत्र के। तो इस प्रकार से दोस्तों मैं आशा करता हूँ कि आपको ये चारों प्रकार के सेंट्रोमियर की स्थिति के आधार पर गुणसूत्र जो चार प्रकार के होते हैं ये आपको समझ में आ गया होगा।
तो दोस्तों यदि वीडियो आपको अच्छी लगे तो आप लाइक और कमेंट करें, साथ ही साथ दोस्तों के बीच शेयर करें। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।